हेलो दोस्तों, तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा कि यहाँ पर ड्रीम पैराडाइज के ओपन होने का वक्त हो चुका था, जिसके लिए ह्यूमंस के टेन वॉरियर तो पहले ही वहाँ पर पहुंच चुके थे और थोड़ी देर में वहाँ पर डीमंस के भी टेन वॉरियर्स आ जाते हैं, जिनके साथ आए हुए हेवनली डिफाइंग ड्रैगन्स ने तो यहाँ पर आते साथ ही ह्यूमंस पर हमला करना शुरू कर दिया था। वो दिखाना चाहते थे कि वो लोग कितने ज्यादा ताकतवर है और उन लोगों को यहाँ पर ड्रीम पैराडाइज के प्रोटेक्टर की पावर्स का अंदाजा ही नहीं था। इसलिए हम देखते हैं कि उनमें से दो हेवनली डिफाइंग ड्रैगन्स तो वहीं पर मारे गए, जिसके बाद ड्रीम पैराडाइज के अंदर जाने का टेस्ट शुरू किया गया। इस टेस्ट के दौरान यही चेक हो रहा था कि इनमें से कोई भी वॉरियर लेवल सेवन या फिर उससे बड़ा लेवल का तो नहीं है। लेकिन जब यही टेस्ट यहाँ हाउचेन का लेने की कोशिश की गई तो हमें जानने को मिला कि गॉड एलिक्स की वजह से हाउचेन की पावर्स तो काफी ज्यादा थी और गॉड एलिक्स की इन्हीं पावर्स की वजह से वो चैनल ब्रेक हो गया था, जिसे प्रोटेक्टर ने दोबारा से रिपेयर तो कर दिया, लेकिन साथ ही वो ये देखकर बहुत ही ज्यादा सरप्राइज भी था। अब आगे तो नेक्स्ट एपिसोड की शुरुआत यहाँ बिल्कुल उसी सीन से शुरू होती है जहाँ हाउचिन आखिरकार ड्रीम पैराडाइज के अंदर आ चुका था। अंदर आते साथ ही अचानक से हाउचिन की बॉडी ने चमकना शुरू कर दिया था, क्योंकि आसपास का ऑरा हाउचिन की बॉडी में एब्जॉर्ब हो रहा है। हाउचिन भी ये देखकर काफी जरा हैरान था। उसे चारों तरफ बहुत ही जरा एनर्जी महसूस हो रही थी जो कि कंटिन्यूसली उसकी बॉडी में इंटर हो रही है। तभी अचानक हम देखते हैं कि हाउचिन की बॉडी से यहाँ लिटिल फेरी बाहर निकल आई और वो हाउचिन को बताती है कि ये इसलिए हो रहा है क्योंकि तुम सन ऑफ लाइट हो। हाउचिन, तुम्हें ये बात तो अच्छे से मालूम होगी कि लाइट एंड नेचर हमेशा एक दूसरे के साथ जुड़े रहते हैं। इस पूरे के पूरे ड्रीम पैराडाइज के लिए तुम एक सन की तरह हो और यही तुम्हारे सन ऑफ लाइट होने की वजह से ये पूरा की पूरा ड्रीम पैराडाइज ही तुम्हारी तरफ काफी ज्यादा अट्रैक्शन रखता है। हाउचिन, तुम्हें तो इससे गॉडेस ऑफ नेचर की तरफ से एक ब्लेसिंग की तरह समझना चाहिए क्योंकि ये तुम्हारे लिए काफी ज्यादा लकी है। हाउचिन यहाँ पर लिटिल फेरी की ये सारी अच्छी बातें सुनकर उसका शुक्रिया अदा करता है। साथ ही वो लिटिल फेरी से कहता है कि अभी के लिए हमें जल्द से जल्द कैरन को ढूंढना होगा, जिसकी लोकेशन मैप में देखने के बाद हाउचिन ने तेजी के साथ आगे की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया। जहां आगे की तरफ चलते हुए हाउचिन को मास्टर जियाओलिंग की बातें भी याद आ रही थी, जैसा कि उन्होंने बताया था कि तुम्हें ड्रीम पैराडाइज में कई तरह के होली फर्नेस मिलेंगे और उन्हीं फर्नेस को हासिल करके हम लोग ह्यूमैनिटी की ताकत को और ज्यादा बढ़ा सकते हैं। ये सारी बातें सोचते हुए हाउचिन यहाँ एक टेलीपोर्टेशन पोर्टल के पास पहुंच गया, जहां खड़ा होकर हाउचिन यही सोच रहा था कि मुझे कुछ भी करके पहले कैरन को ढूंढना होगा क्योंकि हम दोनों की टीम अप करने के बाद हम लोगों के जीतने के चांसेस और ज्यादा होंगे। लेकिन तभी अचानक हाउचिन पर यहाँ एक बहुत बड़े बीस्ट ने हमला कर दिया, जिसे डॉज करते हुए हाउचिन पीछे की तरफ आते हुए फौरन अपने वेपन्स बाहर निकाल चुका। और यहाँ हाउचिन को जानने को मिलता है कि ये बड़ा सा एक बीस्ट यहाँ का एक गार्डियन है, जो कि हाउचिन से कह रहा था कि कॉन्ग्रेचुलेशन, तुम काफी ज्यादा लकी हो क्योंकि तुमने ऑलरेडी स्पिरिचुअल फर्नेस के टेस्ट को ट्रिगर कर दिया। ये सुनकर हाउचिन तो काफी ज्यादा हैरान हो गया था क्योंकि उसने बिल्कुल उम्मीद नहीं की थी कि उसकी मुलाकात इतनी जल्दी एक गार्डियन से हो जाएगी। तभी अचानक लिटिल फेरी हाउचिन की बॉडी से बाहर निकलकर हाउचिन से कहती है कि हाउचिन, मैंने तुमसे कहा था ना कि तुम काफी ज्यादा लकी हो, देखो तुम्हें ऑलरेडी यहाँ पर एक स्पिरिचुअल फर्नेस मिल गया जो कि एक सोल फर्नेस है, इसे तो कोई भी एब्जॉर्ब कर सकता है और साथ ही इसके एट्रीब्यूशन भी बहुत ही कमाल की है।
यहाँ लिटिल फेरी की ये सारी बातें सुनते हुए ये बीस्ट देखकर कहता है कि वाओ, तुम वाकई में काफी ज्यादा लकी हो, क्योंकि तुम्हारे पास तो ऑलरेडी एक एलिमेंटल स्पिरिचुअल फर्नेस मौजूद है। यहाँ पर ये सब कहते हुए अचानक से उसकी नजर हाउचेन पर पड़ गई, जिसकी बॉडी से बहुत ही ज्यादा लाइट ऑरा निकल रहा था। इस ऑरा को देखते हुए ये बीस्ट कहता है कि ये लड़का कितना ज्यादा कमाल का है, इस लड़के को देखकर तो ऐसा दिल कर रहा है कि इसे ये स्पिरिचुअल फर्नेस ऐसे ही दे दूं। ये सब कहते हुए सेब को तो यहाँ पर अंदाजा ही नहीं था कि वो ऑलरेडी हाउचेन के सामने झुककर उस स्पिरिचुअल फर्नेस को उसके सामने पेश कर चुका है। लेकिन तभी अचानक वो होश में आ गया। दूसरी तरफ हाउचेन तो अभी भी हैरान खड़ा था कि आखिर इस गार्डियन ए बीस्ट को हुआ क्या है, जबकि वो ए बीस्ट भी पीछे की तरफ आकर खुद को समझाते हुए कहता है कि नहीं नहीं, मैं ऐसा बिल्कुल नहीं कर सकता, ये बिल्कुल चीटिंग होगी। इसलिए वो हाउचेन को यहाँ पर तैयार करते हुए कहता है कि चलो तैयार हो जाओ, स्पिरिचुअल फर्नेस को हासिल करने के लिए तुम्हें मेरा टेस्ट पास करना होगा। जो सुनकर हाउचेन उस ए बीस्ट को जवाब देते हुए बोलता है कि मुझे माफ कर देना, लेकिन डियर गार्डियन अभी के लिए मैं अपने टीममेट से अलग हो चुका हूँ। आपके पीछे जो पोर्टल मौजूद है मुझे उसका इस्तेमाल करके पहले अपने टीममेट्स के पास जाना होगा ताकि मैं उनके साथ इकट्ठा हो जाऊं, बाद में मैं वापस आकर ये टेस्ट दे दूंगा। जो सुनकर तो वही बीस्ट गुस्सा होते हुए कहता है कि तुम क्या मजाक कर रहे हो, ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता। ये सब कहते हुए वो थोड़ा सा गुस्सा भी हो गया, लेकिन हाउचेन की लाइट एनर्जी को याद करते हुए दोबारा से शांत हो जाता है। साथ ही वो हाउचेन से कहता है कि नहीं यार, ऐसा नहीं होने वाला, तुम्हें क्या लगता है कि ये कोई सब्जी है जो कि तुम बाद में आकर खरीद लोगे? तुम्हें इसका टेस्ट हर हाल में देना ही होगा, वरना मैं तुम्हें यहाँ से जाने नहीं देने वाला, क्योंकि ये स्पिरिचुअल फर्नेस है। उसकी ये सारी बातें सुनकर तो लिटिल फेरी भी हाउचेन से कहती है कि ये तो जोर जबरदस्ती ये स्पिरिचुअल फर्नेस तुम्हें ही बेचने की कोशिश कर रहा है। जबकि दूसरी तरफ हाउचेन यहाँ उस गार्डियन को दरवाजे के सामने बैठकर यहाँ अपने मास्टर की बातों को याद करता है, जहाँ उन्होंने हाउचेन से कहा था स्पिरिचुअल फर्नेस तो बहुत ही जरा काम की चीज है, लेकिन उन्हें हासिल करते वक्त तुम्हारा सामना गार्डियन से होगा, जो कि गार्डियंस बहुत ही ज्यादा ताकतवर होते हैं। साथ ही अगर वो गार्डियन तुम्हारे साथ जिद पर आ गए तो तुम्हें तो कोई नहीं बचा सकता। ये सारी बातें याद करते हुए हाउचेन कहता है कि कैरन और मेरे बीच ज्यादा फासला नहीं है, मुझे कुछ भी करके इस गार्डियन को हराना होगा ताकि मैं जल्द से जल्द कैरन से जाकर मिल सकूं। यही सारी बातें सोचते हुए हाउचेन आखिरकार यहाँ टेस्ट देने के लिए एग्री हो चुका था, इसलिए वो गार्डियन एप से कहता है कि चलो मैं इस टेस्ट के लिए तैयार हूँ। जो सुनकर तो वो गार्डियन एप भी खुश होते हुए कहता है कि अगर तुम पहले ही इस टेस्ट के लिए मान जाते तो ये ज्यादा अच्छा होता, लेकिन चलो कोई मसला नहीं, तुम्हें टेस्ट के रूल्स पहले ही मैं बता देता हूँ। तुम्हारे पास एक लिमिटेड टाइम होगा जिसके दौरान तुम्हें मुझे हराना है। अगर तुमने इस टाइम के दौरान ही मुझे हरा दिया तो ये फर्नेस तुम्हारा हो जाएगा। जो सुनकर हाउचेन कहता है कि चलो ठीक है, मैं समझ गया और मैं इसके लिए तैयार हूँ। ये कहते साथ ही अचानक हाउचेन ने अपना आर्मर एक्टिवेट कर लिया, जो देखकर उस बीस्ट को तो काफी जरा खुशी हो रही थी। वो हाउचेन से कहता है कि यार तुम कुछ जरा ही जल्दबाजी में हो, अभी तो हम दोनों को एक दूसरे के साथ काफी जरा खेलकर मजे करने हैं। बहुत वक्त हो गया मैंने किसी से फाइट नहीं की, लेकिन आज लगता है कि बहुत मजा आएगा। ये कहते साथ ही एक बीस्ट ने तेजी के साथ जमीन को हिट कर दिया, जिसकी वजह से स्टोन स्पाइक तेजी के साथ हाउचेन की तरफ आ रहे थे, लेकिन हाउचेन जंप करते उन्हें डॉज करके सीधा यहाँ अपनी तलवार से सीधा उसी ए बीस्ट पर हमला कर चुका था।
जहां हाउचन को जानने को मिला कि उस एप बीस्ट का डिफेंस तो काफी जरा स्ट्रॉन्ग है और वो आसानी के साथ हाउचन को हिट करके पीछे हटा चुका। साथ ही वो हाउचन को इशारा करते हुए कहता है कि चलो आगे बढ़ो और मुझ पर हमला करो। जो देखकर तो हाउचन को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था, जबकि दूसरी तरफ वो बीस्ट आगे की तरफ बढ़ते हुए एक बार फिर से हाउचन पर हमला करना शुरू कर देता है। हाउचन भी अपनी सोर्ड का इस्तेमाल करते हुए उस बीस्ट का मुकाबला कर रहा था। यहाँ पर इन दोनों के दरमियान जबरदस्त फाइट हो रही थी, जिसके दौरान हम देख पाते हैं कि हाउचन की रफ्तार तो काफी तेज है, लेकिन उसका कोई भी हमला यहाँ इस एप बीस्ट पर असर नहीं कर रहा था। इवन कि वो बीस्ट भी हाउचन से कहता है कि मानना पड़ेगा तुम काफी तेज हो, लेकिन तुम्हारे अटैक बहुत ही जरा नरम है, अगर तुम इसी तरह से मुझ पर अटैक करते रहे तो मुझे तो सिर्फ गुदगुदी होगी। ये सब सुनकर तो अब हाउचन भी थोड़ा सा सीरियस हो गया और अचानक ही हम देखते हैं कि उसने अपनी शील्ड को गायब करके डबल सोर्ड्स बाहर निकाल लिए, जिसका इस्तेमाल करते हुए हाउचन ने यहाँ पर अपने लाइट रेन टेक्निक का इस्तेमाल किया। ये अटैक थोड़ी सी इंटरेस्टिंग लग रही थी, इसलिए वो ए बीस्ट भी थोड़ा सा खुश हो गया। लेकिन जैसा कि हम जानते हैं कि वो ए बीस्ट बहुत ही ज्यादा ताकतवर है, इसलिए ये अटैक भी ज्यादा उसका कुछ बिगाड़ नहीं पाता, बस उसे थोड़ी सी खरोची लग चुकी थी। पर साथ ही वो ए बीस्ट खुश होते हुए यहाँ पर हाउचन से कहता है कि वैसे अब तुमने मुझे चोट पहुंचाना शुरू कर दिया तो ये थोड़ा मजेदार हो रहा है, मुझे भी अब तुम्हारे साथ सीरियस होने का थोड़ा सा मौका मिल जाएगा। जो कहते साथ ही अचानक उस गार्डियन ए बीस्ट ने अपना रूप बदलना शुरू कर दिया और वो अपने बर्सर्क मोड में चला जाता है। जो देखकर हाउचन कहाँ पीछे रहने वाला था, वो भी अपनी एक स्पेशल टेक्निक का यूज करता है, जिसकी वजह से हम देखते हैं कि उसकी दोनों सोर्ड्स ही फ्लेम से जलना शुरू हो चुकी, जिसका इस्तेमाल करते हुए हाउचन ने तेजी के साथ आगे बढ़कर उस गार्डियन एप पर लगातार स्लैश अटैक्स करना शुरू कर दिए थे। इन स्लैश अटैक्स को डॉज करने के लिए गार्डियन एप्स तो अपने सामने काफी ज्यादा चट्टानों को मैनिपुलेट कर रहा था, जिसकी वजह से पहले तो हाउचन को भी मुश्किल हो रही थी, लेकिन फिर वो उन चट्टानों को तोड़ते उल्टा यहाँ पर एक बीस्ट पर ही गिरा देता है, जिसकी वजह से हाउचन को एक ओपनिंग मिल चुकी थी। ये हाउचन के लिए एक बेहतरीन मौका था और हाउचन भी इस मौके को जाया होने नहीं देता, बल्कि वो फौरन यहाँ पर अपने डबल ड्रैगन स्लैश अटैक को रेडी कर लेता है, जिसका इस्तेमाल करते उसने यहाँ गार्डियन एप पर हमला कर दिया और यह अटैक वाकई में काफी जरा खतरनाक था। जिस अटैक को झेलने के बाद वो गार्डियन एप यहाँ आगे की तरफ आकर हाउचन से कहता है कि मैंने तुम्हें शायद कुछ ज्यादा ही अंडर एस्टिमेट कर लिया, तुम अब तक कि यहाँ पर आने वाले हर एक वॉरियर से काफी जरा कमाल के हो और इसीलिए मैं तुम्हारे साथ अब थोड़ा सीरियस होकर फाइट करूंगा, तो चलो फिर तैयार हो जाओ। ये कहते साथ ही उस गार्डियन ने अपनी तेजी के साथ अपने पंचे से जमीन पर हिट करना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से आसपास की जमीन मैनिपुलेट होना शुरू हो गई और यहाँ तेजी के साथ जमीन से चट्टानें निकलते हुए अचानक से हाउचन को कैद कर लेती है, जो देखकर हाउचन काफी जरा हैरान हो गया। वो कहता है कि ये बिल्कुल अच्छा नहीं हुआ, क्योंकि हम देख पा रहे थे कि सामने से वो गार्डियन एप तेजी के साथ हाउचन की तरफ ही बढ़ रहा है। हाउचन के पास ज्यादा वक्त नहीं, इसलिए हम देखते हैं कि हाउचन ने फौरन अपने एब्सोल्यूट डिफेंस टेक्निक को एक्टिवेट कर लिया, जिसकी वजह से एप बीस्ट की रफ्तार थोड़ी सी स्लो हो गई और हाउचन साथ ही अपने सोर्ड ऑफ मिरेकल का इस्तेमाल करते हुए खुद को आजाद करके फौरन से जंप करते हुए पीछे आ जाता है। जो देखकर वो ए बीस्ट यहाँ हाउचन से कहता है कि इस बार तो तुम बच गए, लेकिन मैं देखना चाहूंगा कि आखिर तुम कितनी बार बचोगे।
ये कहते हुए वो गार्डियन एप अपनी सेम टेक्निक का इस्तेमाल करते हुए बार बार हाउचन को पकड़ने की कोशिश कर रहा था, जिससे हाउचन डॉज करते हुए पीछे हट जाता है, जबकि वो गार्डियन एप भी लगातार यहाँ हाउचन पर हमले भी कर रहा था। हाउचन यहाँ उसके हमलों को डॉज करने के चक्कर में एक बार फिर से उसी सेम चाल में फंस गया, लेकिन इस बार भी हाउचन खुद के सामने शील्ड बनाकर खुद को प्रोटेक्ट कर लेता है। ये देखकर तो वो गार्डियन एप गुस्सा होकर यहाँ हाउचन के पीछे ही पड़ गया, जिससे हाउचन डॉज करके दूर भागता जा रहा था। साथ ही वो अपने मन में कहता है, सिर्फ इस गार्डियन एप के हमलों को डॉज करके तो मैं इससे नहीं जीत सकता, मुझे कुछ भी करके इसके पास जाना होगा जहां पर शायद मुझे कोई ओपनिंग मिल जाए। यही सोचते हुए हाउचन एक बार फिर से रुककर खुद को तैयार करते हुए यहाँ उस गार्डियन एप पर हमला करना शुरू कर देता है। जहाँ हाउचन की सोर्ड के हमले तो उस गार्डियन एप पर कुछ भी असर नहीं कर रहे थे, इसलिए वो गार्डियन एप हाउचन से कहता है कि इसका कोई फायदा नहीं, तुम्हारे हमले चाहकर भी मेरी डिफेंस को पेनिट्रेट नहीं कर सकते। जो सब सुनकर हाउचन को गुस्सा आ गया और इसलिए हाउचन यहाँ पर फौरन अपने लाइट रिपल टेक्निक का इस्तेमाल करता है, जिसके बाद जैसे ही उसने अपने सोर्ड से यहाँ उस गार्डियन एप पर हमला किया, वो हमला एक सोनिक ब्लास्ट की तरह काम कर रहा था, जिसकी वजह से उस गार्डियन एप का डिफेंस अब कमजोर पड़ जाता है और इसी वजह से वो गार्डियन एप यहाँ अपने घुटनों पर आ गया, जबकि हाउचन उसके सामने खड़ा था। हाउचन की बॉडी से काफी ज्यादा लाइट ब्रेथ निकल रही थी, जिसे देखकर वो गार्डियन एप कहता है कि इतनी स्ट्रॉन्ग लाइट ब्रेथ, क्या ये वही है जो मैं सोच रहा हूँ? हाँ बेशक ये वही है, legendary one and only son of light. यही कहते वो गार्डियन एप तेजी के साथ यहाँ हाउचन की तरफ आना शुरू कर चुका। वो कहता है कि आप तो सन ऑफ लाइट हो, मैं पहले पहचान नहीं पाया। हाउचन तो उसकी शक्ल देख रहा था कि अचानक से इसको अब ये क्या हो गया, जबकि वो गार्डियन एप यहाँ पर हाउचन के कंधे दबाते हुए कहता है कि बॉस अगर मुझे पता होता कि तुम सन ऑफ लाइट हो तो मैं तुमसे टेस्ट लेने की हिम्मत ही ना करता। ये कहते हुए वो गार्डियन एप सीधा से हाउचन के सामने आकर कहता है कि तुम एक सन ऑफ लाइट हो, इसलिए ये स्पिरिचुअल फर्नेस मैं तुम्हें बिल्कुल फ्री में देना चाहता हूँ। हाउचन भी उस गार्डियन नाइट से माफी मांगते हुए कहता है कि मैं भी तुम्हें दुश्मन नहीं बनाना चाहता था, मुझे भी यहाँ पर सिर्फ इन स्पिरिचुअल फर्नेस की ही तलाश थी। जिस पर वो गार्डियन एप हाउचन से कहता है कि लो अब तुम्हारे लिए सारे पोर्टल्स ओपन है, तुम इस स्पिरिचुअल फर्नेस को लेकर सेफली अपने दोस्तों के पास जा सकते हो। असल में जैसे ही उस गार्डियन एप को मालूम हो चुका था कि हाउचन एक सन ऑफ लाइट है, तभी से वो गार्डियन एप हाउचन की बहुत ही इज्जत कर रहा था, इसलिए हाउचन भी उसका शुक्रिया अदा करके अभी स्पिरिचुअल फर्नेस को लेने ही वाला था कि तभी अचानक एक लाइटनिंग तेजी के साथ आकर उस गार्डियन एप पर गिरकर उसे डिस्ट्रॉय कर देती है। इस अटैक की वजह से तो हाउचन भी पीछे हट गया, जबकि वो देख पाता है कि ये तो एक डीमन ने किया है, जो थंडर डीमन गॉड यहाँ पर आने के साथ साथ फौरन उस स्पिरिचुअल फर्नेस को भी हासिल करके हाउचन से कहता है कि इसे मैं अपने पास रख रहा हूँ। हाउचन यहाँ पर उस थंडर डीमन की यह हरकत देखकर याद करता है कि वो गार्डियन एप कितना जरा अच्छा था, लेकिन इस थंडर डीमन ने आते साथ ही उसकी जान ले ली। उसने ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया। ये बात हाउचन को बहुत ही गुस्सा दिला देती है, इसलिए वो अपनी सोर्स लेकर तेजी के साथ उस थंडर डीमन की तरफ बढ़ना शुरू कर देता है, जबकि साथ ही वो गुस्से के साथ चिल्लाते हुए कह रहा था कि आखिर तुमने उसे जान से क्यों मार डाला।
ये कहते हुए हाउचन उस थंडर डीमन पर हमला कर देता है, लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं कि वो थंडर डीमन भी काफी ज्यादा ताकतवर था। वो आसानी के साथ अपनी थंडर पावर्स का इस्तेमाल करते हुए हाउचन को ब्लॉक कर देता है। साथ ही वो हाउचन पर लगातार अपनी थंडर एनर्जी का हमला करते हुए हाउचन से कह रहा था कि आखिर तुम इतने गुस्से में क्यों हो, कहीं इसलिए तो नहीं कि मैंने तुम्हारा स्पिरिचुअल फर्नेस चुरा लिया। दूसरी तरफ हाउचन जो कि वाकई में काफी ज्यादा गुस्से में था, वो अपनी पावर्स इकट्ठा करते हुए फौरन यहाँ फ्लेम स्लैश लगाते हुए सीधा उस पर हमला कर देता है, जिसे तो उस थंडर डीमन ने काफी आसानी के साथ डॉज कर लिया था। साथ ही वो यहाँ पर हाउचन के हमलों को डॉज करते हुए कहता है कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं स्पिरिचुअल फर्नेस को तोड़ दूंगा लेकिन तुम्हें नहीं दूंगा। ये कहते साथ ही उस थंडर डीमन ने फौरन वहां पर स्पिरिचुअल फर्नेस को तोड़ दिया। ये देखकर तो अब हाउचन पहले से भी ज्यादा गुस्से में आ चुका था, जबकि दूसरी तरफ वो थंडर डीमन अपनी हुडी बाहर निकाल देता है और वो यहाँ हाउचन का मजाक बनाते हुए कह रहा था कि तुम्हें सच में लगता है कि तुम मेरा कुछ भी बिगाड़ पाओगे, क्योंकि हम देख पा रहे थे कि वो थंडर डीमन हाउचन के सारे हमलों को बहुत ही आसानी के साथ डॉज कर पा रहा था। इवन कि जब हाउचन उसे टारगेट लॉक करने की कोशिश करता है तब भी वो उस थंडर डीमन को हिट नहीं कर पा रहा था, जिसकी वजह से थंडर डीमन हंसते हुए हाउचन का मजाक अभी बनाने ही लगता है। लेकिन तभी अचानक वो देखता है कि ये तो सब हाउचन की एक चाल थी, क्योंकि हाउचन ने अपनी होली फर्नेस की चेन से उसे जकड़ लिया था और वो तेजी के साथ उसे अपनी तरफ खींचना शुरू कर लेता है, जिसके साथ ही हाउचन फौरन यहाँ अपने डबल ड्रैगन स्लैश टेक्निक का भी यूज करता है। इस अटैक की वजह से हम देखते हैं कि उस थंडर डीमन की हालत तो खराब हो चुकी थी, लेकिन हाउचन रुकता नहीं, वो लगातार उस थंडर डीमन पर हमले करते हुए कह रहा था कि तुमने बहुत बुरा काम किया और अब तुम इसकी कीमत चुकाओगे। ये कहते हुए हाउचन ने यहाँ उस थंडर डीमन को काफी बुरी तरीके से पीट कर जमीन पर पटक दिया था, जहां पर हम देखते हैं कि हाउचन का गुस्सा अब थोड़ा सा शांत हो गया। लेकिन तभी अचानक वो थंडर डीमन मिस्टीरियसली हंसना शुरू कर देता है। साथ ही वो हाउचन से कह रहा था कि अब मेरी बारी, तुमने जो करना था वो तुमने कर लिया। ये कहते साथ ही वो थंडर डीमन फौरन अपने हार्ट पर लगी हुई एक सील को हटाना शुरू कर चुका। इस सील को हटाने की वजह से हम देखते हैं कि अचानक ही उस थंडर डीमन की पावर्स बढ़ गए और वो हंसते हुए हाउचन से कह रहा था कि अब तुम पछताने वाले हो, चलो भागो, यही तुम्हारे पास आखिरी मौका है, क्योंकि इसके बाद तुम्हारे पास बचने का कोई दूसरा रास्ता नहीं। ये कहते साथ ही वो थंडर डीमन यहाँ अपने थंडर से फौरन हाउचन पर हमला कर देता है, जिसे ब्लॉक करने के लिए हाउचन ने अपनी डिफेंस पैरी टेक्निक का यूज किया। लेकिन ये डिफेंस टेक्निक तो सिर्फ एक सेकंड भी रुक नहीं पाती, जो देखकर तो हाउचन हैरान होते हुए कहता है कि आखिर ये कैसे पॉसिबल है। यहाँ ड्रीम पैराडाइज के रूल्स के हिसाब से तो लेवल सेवन से ज्यादा बड़ा वॉरियर यहाँ पर नहीं आ सकता, फिर तुम यहाँ पर कैसे आ गए? ये सब सुनकर तो वो थंडर डीमन हंसते हुए कहता है कि हाउचेन तुम अभी तक पहचान नहीं पाए, ये सील जो कि अभी मैंने अपनी बॉडी से हटाई वो हमारे डीमन एम्परर ने खुद हमारी बॉडी में प्लांट की थी, जिसकी वजह से हमारी पावर लेवल सेवन से कम दिखाई दे रही थी, लेकिन हमारी रियल पावर तो लेवल सेवन से कई ज्यादा है। हाउचेन तो ये सब सुनकर सरप्राइज होते हुए कहता है कि अच्छा इसी वजह से तुम्हें वो सिस्टम डिटेक्ट नहीं कर पाया, लेकिन ये बिल्कुल अच्छा नहीं हुआ। इसका मतलब यहाँ पर जितने भी डीमंस है वो सारे के सारे डीमन गॉड्स लेवल के हैं। इन लोगों ने यहाँ पर चीटिंग की और इसकी वजह से तो मेरे सारे दोस्त मारे जाएंगे, उन लोगों को अंदाजा ही नहीं कि उनका सामना किससे होगा। ये सब सोचते हुए हाउचन को काफी ज्यादा गुस्सा आ रहा था। वो उस थंडर डीमन पर गुस्सा करते हुए कहता है कि आखिर तुम लोगों की हिम्मत कैसे हुई, तुम लोगों ने चीटिंग की है, जिस पर वो थंडर डीमन हंसते हुए कहता है कि इसमें चीटिंग क्या, ये तो सिंपल सिंपल एक हंटिंग कंपटीशन है जिसमें हम लोग एक दूसरे को जान से मारेंगे। यहाँ पर तो शिकार और शिकारी का खेल होने वाला है, जहाँ पर शिकार तुम इंसान हो और शिकारी हम डीमंस। ये कहते हैं उस थंडर डीमन ने एक बहुत बड़ा लाइटनिंग अटैक रेडी करते हुए फौरन यहाँ हाउचेन पर चल दिया, जिससे रोकने के लिए हाउचेन खुद को तैयार कर लेता है। पर तभी अचानक हाउचेन के आसपास का वक्त स्लो हो गया और हाउचेन की बॉडी से मिनी वन निकलकर फौरन बाहर आ जाता है, जिससे हाउचेन के आसपास एक शील्ड बनाकर उसे प्रोटेक्ट कर लिया था। और साथ ही वो हाउचेन से कहता है कि ऑनर, आप जानते हो कि इस डीमन ने यहाँ के बनाए हुए गॉड्स के रूल्स को नहीं माना, तो आप तो इनसे काफी ज्यादा पावरफुल हो, फिर आपको ये रूल्स फॉलो करने की क्या जरूरत है। हाउचेन यहाँ पर मिनी वन की बातें सुन रहा था, जबकि दूसरी तरफ वो थंडर डीमन यहाँ मिनी वन को देखकर कहता है कि लो तुम्हारा तो एक दोस्त आ गया, तुम्हें क्या लगता है कि मैं दो लोगों से मिलकर फाइट नहीं कर सकता? जिस पर हाउचेन जवाब देते हुए बोलता है कि शायद तुम दो लोगों से फाइट कर भी लो, लेकिन तुम्हें तो अभी मेरे बाकी के दोस्तों से भी मुलाकात करनी है। ये कहते साथ ही अचानक हाउचेन वहां पर मौजूद अपने बाकी के सारे दोस्तों को टेलीपोर्ट करके यहाँ पर ले आया, जो देखकर तो वो थंडर डीमन काफी जरा हैरान हो गया था कि हाउचेन ने ये कैसे किया। जबकि दूसरी तरफ हाउचेन के दोस्त यहाँ पर आकर कहते हैं कि देखो तो सही, हमारे सामने है एक लेवल सेवन का डीमन, इसको मारने में तो काफी जरा मजा आएगा। जबकि दूसरी तरफ वो थंडर डीमन हाउचेन से कहता है कि तुमने ये सब कैसे किया, तुम तो चीटर हो। जो सुनकर हाउचेन ने अपने दोस्तों को आगे बढ़कर हमला करने का हुक्म दे दिया था और ये सब लोग मिलकर तेजी के साथ आगे बढ़ते हुए सीधा उस थंडर डीमन पर हमला कर देते हैं। जबकि साथ ही हाउचेन उस थंडर डीमन से कह रहा था कि अब तो तुम्हारे साथ खेलने में और ज्यादा मजा आएगा। और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है।